हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल wizard classes पर। अभी जो है हम लोग डिस्कस करने वाले हैं BPSC TRE two class eleven twelfth में जो है GK/GS का क्वेश्चन पूछा गया था, उसको डिस्कस करने के लिए जा रहे हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन हमारा मैथ का है, तो मैथ के क्वेश्चन का आप लोग आंसर मैच कर लेंगे। ठीक है, थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है, तो इसका आंसर जो है सी हो जाएगा। ठीक है, मैथ का क्वेश्चन मैच कर लीजिए। उसके बाद थर्टी टू नंबर है, थर्टी टू नंबर पूछ रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो सत्य नहीं है। प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्ण संख्या है, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या है, प्रत्येक प्राकृत संख्या एक पूर्णांक संख्या है। ठीक है, तो इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन बी, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या है, ये जो है सत्य नहीं है। ठीक है, थर्टी थ्री नंबर पे है, सात क्रमागत संख्याओं का औसत बीस है, इनमें से सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। ठीक है, क्वेश्चन ये पूछ रहा है सात क्रमागत संख्याओं का औसत जो है बीस है, इनमें से बड़ी संख्या क्या होगी। तो इसका आंसर जो है ऑप्शन सी ट्वेंटी थ्री। ठीक है, इसका आंसर है option C twenty three. Next question है हम लोग का question number thirty four. Thirty four number ये पूछ रहा है समीकरण A X square plus B X C is equal to zero के दो भिन्न वास्तविक मूल क्या होंगे। तो इसका आंसर जो है फ्रेंड्स हो जाएगा option number B. Next question है हमारा, मोहन 25 दिनों में एक काम कर सकता है जिसे सोहन 20 दिनों में पूरा कर सकता है। दोनों एक साथ पाँच दिनों के लिए श्रम करते हैं, श्रम करते हैं, ठीक है, यानी कि आराम करते हैं, ये हो जाएगा, नहीं नहीं मतलब काम करते हैं, ये हो जाएगा। ठीक है, और उसके बाद मोहन जो है काम छोड़ देता है, मतलब पाँच दिनों के लिए जो है दोनों एक साथ काम करते हैं और उसके बाद जो है मोहन काम छोड़ देता है। शेष कार्य को पूरा करने में सोहन को कितना समय लगेगा? तो सोहन को समय लगेगा ग्यारह दिन का। ठीक है फ्रेंड्स, पहले मैथ का ही क्वेश्चन है, उसके बाद जो है GK/GS का भी क्वेश्चन है, उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, तो आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स ये है, यदि x is equal to A square minus B square है और y का वैल्यू थर्टी है तथा a plus B पंद्रह है तो क्या होगा? तो इसका आंसर जो है उपयुक्त में से एक से अधिक होगा। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यहाँ पे कह रहा है यादृच्छिक रूप से चुने गए एक गैर लीप वर्ष में तिरपन रविवार होने की प्रायिकता कितनी है? तो इसका जो है एक बटे सात हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, देख लीजिए, seven to the power twelve x plus six is equal to forty nine to the power three x plus twelve. तो x का वैल्यू क्या होगा फ्रेंड्स? तो x का वैल्यू जो है थ्री हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मायोपिया वह बीमारी है।
जिसमें व्यक्ति देख नहीं पाता है। तो मायोपिया बीमारी में जो है व्यक्ति क्या नहीं देख पाता है? ऑप्शन ए है दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से, ऑप्शन बी पास की वस्तुएं स्पष्ट रूप से, ऑप्शन सी पास की तथा दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से, ऑप्शन डी उपयुक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि मायोपिया बीमारी में जो है इसमें व्यक्ति दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है। मायोपिया बीमारी में जो है व्यक्ति दूर की वस्तुएं स्पष्ट रूप से नहीं देख पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी, यहाँ पे ये पूछ रहा है अनुवांशिकता शब्द मुख्य रूप से किसे संदर्भित करता है? अनुवांशिकता शब्द जो है मुख्य रूप से किसे संदर्भित करता है? ऑप्शन ए शरीर रचना को, ऑप्शन बी अर्धसूत्री विभाजन को, ऑप्शन सी अनुवंशिकी को। तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि अनुवांशिकता शब्द जो है मुख्य रूप से अनुवांशिकी को संदर्भित करता है। अनुवांशिकता शब्द जो है मुख्य रूप से अनुवांशिकी को संदर्भित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। 41 नंबर क्वेश्चन ये पूछ रहा है जिन डब्बों में खाना पैक किया जाता है उन पर टीन की परत चढ़ी होती है, न कि जिंक की, क्योंकि। ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा है जिन डब्बों में खाना पैक किया जाता है उन पर टीन की परत चढ़ी होती है, ठीक है, न कि जिंक की, क्योंकि। ऑप्शन ए है टीन जो है जिंक की तुलना में अधिक प्रतिक्रियाशील है, ऑप्शन बी जिंक टीन की तुलना में अधिक प्रतिक्रियाशील है, ऑप्शन सी जिंक टीन से महंगा है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, जिंक जो है टीन की तुलना में अधिक प्रतिक्रियाशील है। ठीक है, जिंक जो है टीन की तुलना में अधिक प्रतिक्रियाशील है, इसलिए जिन डब्बों में खाना पैक किया जाता है उन पर टीन की परत चढ़ी होती है। ठीक है, जिंक जो है टीन की तुलना में अधिक प्रतिक्रियाशील है, इसलिए जिन डब्बों में खाना पैक किया जाता है उन पर टीन की परत चढ़ी होती है। नेक्स्ट है question number forty two. Question number forty two यह पूछ रहा है कि वह प्रक्रिया जिसमें प्रकाश संश्लेषण के दौरान वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित किया जाता है उसे क्या कहते हैं? वह प्रक्रिया जिसमें प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो है वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित किया जाता है उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो उस प्रक्रिया को जो है फ्रेंड्स अपचयन कहते हैं। उस प्रक्रिया को जो है अपचयन कहते हैं। ठीक है, अपचयन जो है वह प्रक्रिया है जिसमें प्रकाश संश्लेषण के दौरान जो है वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को कार्बोहाइड्रेट में परिवर्तित किया जाता है। नेक्स्ट है, है हमारा question number 43 43 number question यह है कि एक प्रिंटर की गुणवत्ता किससे निर्धारित की जाती है? एक प्रिंटर की गुणवत्ता जो है किससे निर्धारित की जाती है? तो फ्रेंड्स इसको इंग्लिश में डॉट पर इंच कहते हैं और हिंदी में जो है बिंदु प्रति इंच हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ट्रैकोमा रोग का संबंध किससे है? ट्रैकोमा रोग का संबंध किससे है? फेफड़ों से है, कान से है या फिर आंख से है? तो फ्रेंड्स ट्रैकोमा रोग का संबंध जो है आंख से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा न्यूटन के गति के तीसरे नियम का उपयोग करता है? तीरंदाजी, अंतरिक्ष रॉकेट, वेंचुरीमीटर। तो इन सभी में से जो है न्यूटन के गति के तीसरे नियम का उपयोग कर, कौन करता है? तो फ्रेंड्स इसका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त में से एक से अधिक इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रासायनिक गुणों को अप-, अपरिवर्तित रखते हुए एक परमाणु के नाभिक में जोड़ने वाला कण कौन सा है? रासायनिक गुणों को अपरिवर्तित रखते हुए एक परमाणु के नाभिक में जोड़े जाने वाले कण कौन से हैं? Neutron, electron, proton. तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है न्यूट्रॉन हो जाएगा। इसका आंसर जो है न्यूट्रॉन हो जाएगा, यानी कि रासायनिक गुणों को अपरिवर्तित रखते हुए एक परमाणु के नाभिक में जोड़े जाने वाले कण जो है वो न्यूट्रॉन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स का ये क्वेश्चन है, एलन मस्क द्वारा सिग्नेचर ब्लू बर्ड लोगो को बदलकर एक्स लोगो की घोषणा करने से पहले 2012 में अपने अंतिम संस्करण में ट्विटर के प्रतिष्ठित बर्ड के निर्माता के रूप में किसे माना जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मार्टिन ग्रासर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी करंट अफेयर का ही है, इस वर्ष रिलीज हुई उच्च अवधारणा विज्ञान के बारे में प्रसिद्ध फिल्म ओपेनहाइमर के निर्देशक कौन है? तो इसके आंसर हो जाएंगे friends Christopher Nolan. Next question है, निम्नलिखित में से किसने राष्ट्रमंग-, राष्ट्रमंडल खेलों के 2026 संस्करण की मेजबानी से इसके आयोजन पर भारी अनुमानित व्यय के कारण अपना नाम वापस ले लिया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है हो जाएगा विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी करंट अफेयर का ही क्वेश्चन है, हाल ही में बने विपक्षी राजनीति दलों के गठबंधन इंडिया का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका नाम जो है, इसका फुल फॉर्म जो है हो जाएगा Indian National Developmental Inclusive Alliance. Indian National Developmental Inclusive Alliance. Next question है, ये भी करंट अफेयर का ही है, अगस्त 2023 में जब चंद्रयान 2 चंद्र ऑर्बिटर ने चंद्रयान 3 के लैंडर मॉड्यूल से संपर्क स्थापित किया तो उसने उसे क्या संदेश भेजा था? उसने उसे संदेश भेजा था welcome बडी का।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, उन्नीस सौ नवासी में लोकतंत्र समर्थक आंदोलन को कुचलने वाले चीन के पूर्व राष्ट्रपति का नाम लिखिए। उन्नीस सौ नवासी में लोकतंत्र समर्थक आंदोलन को कुचलने वाले चीन के पूर्व राष्ट्रपति का नाम लिखिए। तो फ्रेंड्स, चीन के पूर्व राष्ट्रपति का नाम जो है हो जाएगा जियांग जेमिन, जो 1990 में लोकतंत्र समर्थक आंदोलन को कुचलने का काम किए थे। नेक्स्ट है, आयरलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में दूसरे कार्यकाल के लिए किसे चुना गया है? तो इसका आंसर जो है फ्रेंड्स हो जाएगा लियो वराडकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आयोजित जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन में अफ्रीकी संघ को अस्थायी सदस्य बनाया गया है। तो पूछ रहा है यहाँ पे अफ्रीकी संघ के अध्यक्ष कौन है? तो इसका आंसर जो है हो जाएगा अजाली असोमनी। ठीक है, अजाली असोमनी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौगोलिक क्षेत्रफल के अनुसार भारत की निम्नलिखित भौतिक यानी कि फिजियोग्राफिक इकाइयों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहला है केंद्रीय उच्च भाग, दूसरा है महान मैदान, तीसरा है तटीय मैदान, चौथा है उत्तरी पर्वत। तो फ्रेंड्स इसको जो है अरेंज करने के बाद हो जाएगा ऑप्शन ए तीन एक दो चार। ठीक है, यानी कि पहले जो है हो जाएगा तटीय मैदान, ठीक है, पहले जो है हो जाएगा तटीय मैदान, उसके बाद जो है हो जाएगा केंद्रीय उच्च भाग, उसके बाद महान मैदान, ठीक है, उसके बाद उत्तरी पर्वत। ठीक है, पहले हो जाएगा तटीय मैदान, फिर केंद्रीय उच्च भाग, उसके बाद महान मैदान और फिर उसके बाद जो है उत्तरी पर्वत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित श्रेणियों को उत्तर से दक्षिण की और क्रम में व्यवस्थित कीजिए। निम्नलिखित श्रेणियों को जो है उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम में व्यवस्थित कीजिए। पहला है लद्दाख, दूसरा है काराकोरम, तीसरा है पीर पंजाल, चौथा है जॉन्सकर। तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि पहले जो है हो जाएगा काराकोरम, फिर लद्दाख होगा, फिर जॉन्सकर होगा, फिर पीर पंजाल होगा। ठीक है, पहले जो है काराकोरम होगा, फिर लद्दाख होगा, फिर जांस्कर होगा, फिर फिर जो है पीर पंजाल होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में मानसून सीजन में अधिकांश चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। भारत में जो है मानसून सीजन में अधिकांश चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन बी, 10 डिग्री उत्तर और 15 डिग्री उत्तर अक्षांश के मध्य। ठीक है, 10 डिग्री उत्तर और 15 डिग्री उत्तर अक्षांश के मध्य जो है भारत में मानसून सीजन में अधिकांश चक्रवातों की उत्पत्ति होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा जो है भूस्खलन प्रवृत्ति नहीं है?
निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सा जो है भूस्खलन प्रवृत्ति नहीं है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है हो जाएगा पूर्वी घाटी, ऑप्शन बी पूर्वी घाटी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से भारत का कौन सा तट उग्र उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे अधिक प्रभावित है? निम्नलिखित में से भारत का कौन सा तट जो है उग्र उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे अधिक प्रभावित है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा कोरोमंडल तट। ठीक है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से जो है कोरोमंडल कोरोमंडल तट जो है उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे अधिक प्रभावित है। ठीक है, गिवन ऑप्शंस के अनुसार जो है उष्णकटिबंधीय चक्रवातों से सबसे अधिक प्रभावित जो है वह है कोरोमंडल तट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो क्या होता है? गली कटाव, सीट क्षरण, वनों की कटाई। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गली कटाव, यानी कि जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो उसे हम लोग गली कटाव कहते हैं। जब बहता पानी चिकनी मिट्टी को काटता है और गहरे चैनल बनाता है तो उसे हम ले हम लोग गली कटाव कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कहाँ अक्टूबर और नवंबर के महीनों में भारी वर्षा होती है? निम्नलिखित में से कहाँ पर जो है अक्टूबर और नवंबर के महीने में भारी बारिश होती है? तो कोरोमंडल तट। ठीक है फ्रेंड्स, कोरोमंडल तट में जो है अक्टूबर नवंबर के समय में भारी बारिश होती है। कोरोमंडल तट में जो है अक्टूबर नवंबर के महीने में भारी बारिश होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों एवं सब्जियों की खेती क्या कहलाती है? फलों एवं सब्जियों की खेती जो है क्या कहलाती है? तो फ्रेंड्स ये बागवानी कहलाती है। फलों एवं सब्जियों की खेती जो है बागवानी कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बिहार में अठारह की क्रांति के दौरान पटना, आरा और शाहाबाद जिलों में किसने नेतृत्व प्रदान किया था? बिहार में अठारह की क्रांति के दौरान पटना, आरा और शाहाबाद जिलों में किसने पर, किसने नेतृत्व प्रदान किया? Option A Rajkumar Shukla, option B Namdar Khan, option C Kunwar Singh. तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है हो जाएगा कुंवर सिंह। इसका आंसर जो है हो जाएगा कुंवर सिंह, यानी कि बिहार में अठारह की क्रांति के दौरान जो है पटना और आरा, पटना, आरा और शाहाबाद जिलों में जो है कुंवर सिंह ने नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि बंगाल विभाजन जो है प्रभावी कब से हुआ था? तो बंगाल विभाजन जो है प्रभावी हुआ था 16 अक्टूबर 1905 को। ओके फ्रेंड्स, बंगाल विभाजन जो है प्रभावी हुआ था 16 अक्टूबर 1905 को।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बम्बई में कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव पास किया गया था कब? नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि बम्बई में जो है कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव कब पास किया गया था? ऑप्शन ए सात अगस्त 1942, ऑप्शन बी आठ अगस्त 1942, ऑप्शन सी नौ अगस्त 1942। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी आठ अगस्त 1942। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा आठ अगस्त 1942, यानी कि बम्बई में जो है कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव जो है पास किया गया था आठ अगस्त 1942 को। ओके, बम्बई में जो है कांग्रेस द्वारा भारत छोड़ो प्रस्ताव जो है पास किया गया था आठ अगस्त 1942 को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने भारत पर लंबे समय तक राज्य कैसे किया? अंग्रेजों ने भारत पर लंबे समय तक राज्य कैसे किया? ऑप्शन ए कांग्रेस की उदारवादी नीतियों के कारण, ऑप्शन बी भारतीय नेताओं की गिरफ्तारी के कारण, ऑप्शन सी बांटो और राज करो की नीति के कारण, ऑप्शन डी उपयुक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, बांटो और राज करो की नीति के कारण जो है कांग्रेस ने भारत पर लंबे समय तक राज्य किया। बांटो और राज्य करो की नीति के तहत जो है अंग्रेजों ने भारत पर लंबे समय तक राज्य किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तिथि को रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा जारी हुई थी? निम्नलिखित में से किस तिथि को जो है रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा जारी हुई थी? एक नवंबर अठारह को, 27 मार्च अठारह को, एक नवंबर अठारह को, ऑप्शन डी उपयुक्त में से एक से अधिक, ऑप्शन ई उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा एक नवंबर अठारह इसका आंसर हो जाएगा एक नवंबर अठारह यानी कि एक नवंबर अठारह को जो है रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा जारी हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, एक नवंबर अठारह को जो है रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा जारी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से एक से अधिक जो है कथन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन इंग्लैंड में भारत के अनाधिकारिक दूत बने? इनमें से कौन इंग्लैंड में भारत के अनाधिकारिक दूत बने? Option A Surendranath Banerjee, option B Dadabhai Naoroji, option C Swami Vivekananda, option D उपयुक्त में से एक से अधिक। तो फ्रेंड्स इसका आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। इसका आंसर हो जाएगा दादा भाई नौरोजी, यानी कि इंग्लैंड में जो है भारत के अनाधिकारिक दूत जो हैं वो दादा भाई नौरोजी बने थे। इंग्लैंड में जो है भारत के अनाधिकारिक दूत जो है वो दादा भाई नौरोजी बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार अधिनियम 1935 को किसने गुलामी का चार्टर बताया? भारत सरकार अधिनियम 1935 को जो है किसने गुलामी का चार्टर बताया? तो फ्रेंड्स इसका आंसर जो है इसमें उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा। ठीक है, उपयुक्त में से कोई नहीं हो जाएगा इसका आंसर। ओके, तो चलिए ये सेशन जो है इंड होता है, जिसमें कि हम लोगों ने कंप्यूटर साइंस या फिर अलेवन ट्वेल्थ के जितने भी जीके जीएस के पेपर हैं सब में यही क्वेश्चन पूछा गया था। तो ठीक है, अलेवन ट्वेल्थ के जीके जीएस को क्वेश्चन को हम लोग डिस्कस किया जो टीआरई टू में पूछा गया था। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए तो अब सेशन को एंड करते हैं, फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you everyone.